दोस्तों, इस वीडियो में बात करने वाले हैं आईटी सेक्टर की एक जानी मानी कंपनी HAPPIEST MIND के बारे में। HAPPIEST MIND के अंदर आज के दिन फर्स्ट सेशन में ही हमें पाँच परसेंट का अपर सर्किट देखने को मिल चुका था, यानी कि मार्केट ओपन होने के ठीक कुछ समय बाद ही शेयर की प्राइस के अंदर लगभग 60 पॉइंट्स का जंप हमें देखने को मिला और पाँच परसेंट पर शेयर लॉक हो गया। यानी कि इस शेयर्स के अंदर आज के दिन हमें सिर्फ बायर ही देखने को मिले, सेलर बिल्कुल भी यहां पर देखने को नहीं मिले। लेकिन बहुत सारे इन्वेस्टर्स के मन में यह भी क्वेश्चन आ रहे हैं कि HAPPIEST MIND की तेजी के पीछे क्या बड़ी वजह निकल कर आई है और क्यों HAPPIEST MIND के अंदर आज के दिन पाँच परसेंट का अपर सर्किट देखने को मिल रहा है। तो सारी चीजों को डिटेल में एनालिसिस करेंगे। साथ ही साथ मंडे के दिन अब आपको HAPPIEST MIND के अंदर क्या स्ट्रेटेजी लेकर चलना है उसके बारे में भी बात करेंगे। लेकिन उसके पहले यदि आपने चैनल पर फर्स्ट टाइम विजिट किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करना और बेल आइकन को प्रेस करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा। साथ ही साथ अगर आपने अभी तक अपस्टॉक्स जैसे बड़े प्लेटफॉर्म के ऊपर अपना फ्री डीमैट अकाउंट ओपन नहीं करा रखा है तो लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी। फर्स्ट सेशन में ही आज के दिन हमें HAPPIEST MIND के अंदर एक गैप अप ओपनिंग देखने को मिलती है और शेयर्स के यहाँ पर मतलब मार्केट ओपन होते ही हमें इसके अंदर काफ़ी शानदार फ्रेश बाइंग कंटिन्यूसली आते हुए देखने को मिलती है। जैसा कि आपको पता है कि ओमिक्रॉन के केसेस इंडिया के अंदर काफ़ी ज़्यादा तेज़ी से हमें यहाँ पर मिलते हुए देखने को मिल रहे हैं। दिल्ली में भी केसेस यहाँ पर निकले हैं और साथ ही साथ यहाँ पर आने वाले टाइम में अगर सिचुएशन और ज़्यादा वर्स्ट होती है, यानी कि अगर यहाँ पर केसेस और ज़्यादा मिलते हैं तो सबसे ज़्यादा बेनिफिट मिलने वाला है आईटी सेक्टर की कंपनियों को। क्योंकि अगर यहाँ पर अगर लॉकडाउन की सिचुएशंस भी क्रिएट होती है तो कल भी मैंने आपके साथ एक वीडियो शेयर करी थी इन्फोसिस से रिलेटेड, जब भी मैंने आपको बताया था कि यदि आपने इन्फोसिस, टीसीएस, HAPPIEST MIND अगर इन शेयर्स के अंदर इन्वेस्टमेंट कर रखा है तो अब आपके लिए यहाँ पर बहुत सही अपॉर्चुनिटी बनने वाली है। क्योंकि यहाँ पर अगर लॉकडाउन की सिचुएशन क्रिएट भी होती है तो वापस आपको वर्क फ्रॉम होम देखने को मिलेगा और वर्क फ्रॉम होम में सबसे ज़्यादा बेनिफिट आईटी सेक्टर की कंपनियों को ही मिलने वाला है। तो HAPPIEST MIND की बात करें तो HAPPIEST MIND के अंदर पिछले छः महीने में ये शेयर्स बयालीस परसेंट तक के रिटर्न्स बनाकर दे चुका है, लेकिन पिछले दो महीने में इस शेयर्स ने अपने इन्वेस्टर्स को काफ़ी ज़्यादा परेशान किया है। यानी कि शेयर्स के अंदर बहुत ज़्यादा हमें वॉलेटिलिटी देखने को मिल रही थी, या यूं कहें कि पिछले कुछ समय तक तो ये शेयर्स काफ़ी ज़्यादा अपने इन्वेस्टर्स को परेशान कर रहा था। लेकिन मैंने आपको बताया भी था कि HAPPIEST MIND ऐसा शेयर नहीं है जहां पर आप अपनी पोजीशंस को लॉस में स्क्वायर ऑफ करके यहां पर बाहर हो जाएं। शेयर्स फंडामेंटली काफ़ी ज़्यादा स्ट्रॉन्ग है और साथ ही साथ इनका मैनेजमेंट इनके बिजनेस एक्सपांशन के लिए, फ्यूचर ग्रोथ के लिए हर एक पॉजिटिव स्टेप्स भी उठा रहा है।
HAPPIEST MIND के आज के ट्रेडिंग सेशन की बात करी जाए तो फर्स्ट सेशन में ही हमें इस शेयर के अंदर अपर सर्किट देखने को मिल चुका था, जिस कारण से आज के दिन HAPPIEST MIND के अंदर सिर्फ एक लाख अट्ठावन हज़ार दो सौ सैंतीस क्वांटिटी ही हमें ट्रेड होते हुए देखने को मिल रही है और साथ ही साथ यहाँ पर सारी क्वांटिटी डिलीवरेबल बेस पर उठाई गई है। ऑर्डर बुक में हमें बत्तीस सौ तैंतीस क्वांटिटी आते हुए देखने को मिल रही है, लेकिन सबसे मेन रीजन जो यहाँ पर HAPPIEST MIND के अंदर पाँच परसेंट के अपर सर्किट का देखने को मिल रहा है वो है इसके ASM लिस्ट से बाहर आने की खबर। जी हाँ दोस्तों, ASM लिस्ट से एक्सपर्ट्स का मानना है कि HAPPIEST MIND का शेयर्स आपको मंडे के दिन ASM लिस्ट से फुल्ली तरीके से एग्जिट होते हुए देखने को मिल सकता है, जिस कारण से उसका इंपैक्ट आज के दिन ही आपको HAPPIEST MIND की शेयर प्राइस के ऊपर देखने को मिल चुका है। तो यहाँ पर एनएसई का जैसे ही सर्कुलर पब्लिश हो जाएगा वो आपको हमारे चैनल से अपडेट कर दिया जाएगा कि किन शेयर्स को, किन कंपनियों को ASM लिस्ट के अंदर इंक्लूड किया गया है, यानी कि सेबी ने अपने कार्रवाई के अंदर इंक्लूड किया है और किन शेयर्स को यहाँ पर पूरी तरीके से बाहर कर दिया गया है। होपफुली हमें HAPPIEST MIND का और अडानी पावर का नाम ASM लिस्ट से पूरी तरीके से बाहर आते हुए देखने को मिल सकता है। तो यहाँ पर अभी तक ऑफिशियल सर्कुलर एनएसई की तरफ से निकल कर नहीं आया है। जैसे ही सर्कुलर पब्लिश कर दिया जाएगा आपको हमारे Telegram Channel और हमारे यूट्यूब चैनल से अपडेट कर दिया जाएगा। तो यदि आपने अभी तक Telegram Channel को ज्वाइन नहीं कर रखा है तो लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी। बात करें कंपनी के फंडामेंटल्स नंबर्स के बारे में तो HAPPIEST MIND ने तो अपने क्वार्टर टू का रिजल्ट यहां पर डिक्लेयर किया है। रिजल्ट के अंदर बहुत ही शानदार नंबर्स हमें देखने को मिल चुके हैं। कंपनी का revenue year on year basis पर 44% से और कंपनी का नेट प्रॉफिट लगभग 30% से हमें ग्रो होते हुए देखने को मिल चुका है। तो जैसा कि मैंने आपको पहले भी कहा था कि यदि आपने HAPPIEST MIND के अंदर पंद्रह सौ रुपये के लेवल से भी एंट्री ले रखी है और अगर आपको अभी लॉस भी हो रहा है तो ये लॉस में बेचने वाला शेयर बिल्कुल भी नहीं है, बल्कि अगर आप यहाँ पर अपनी पोजीशंस को होल्ड करते हैं तो यहाँ पर आपके लॉस तो रिकवर होंगे ही और साथ ही साथ यहाँ पर आपको काफ़ी अच्छा प्रॉफिट भी देखने को मिल सकता है। HAPPIEST MIND के अगर मार्केट कैपिटलाइजेशन की बात करें तो 18,804 करोड़ रुपए के मार्केट कैपिटलाइजेशन वाली कंपनी, यानी कि एक मिड कैप कंपनी जिसका सीएजीआर रेशियो भी हमें लास्ट फाइव इयर्स के अंदर 100 के ऊपर देखने को मिलता है। तो कंपनी ऐसा नहीं है कि सिर्फ यहाँ पर यानी कि लिस्टेड होने के बाद से ही रिटर्न्स बनाकर दे रही है, बल्कि कंपनी काफ़ी अग्रेसिव हमें इनके बिजनेस प्लान्स को लेकर देखने को मिलती है और उसी ग्रोथ पर काम करते हुए देखने को मिल रही है। बात करें यदि HAPPIEST MIND का शेयर्स ASM लिस्ट से बाहर आ जाता है तो आपको नेक्स्ट ट्रेडिंग वीक में क्या स्ट्रेटेजी लेकर चलना है, यानी कि क्या रेजिस्टेंस और सपोर्ट लेवल इसके निकल कर आ रहे हैं। तो टेक्निकल चार्ट पर तो HAPPIEST MIND का शेयर्स अब हमें काफ़ी स्ट्रॉन्ग पोजीशंस में देखने को मिल रहा है और साथ ही साथ जो इसके रेजिस्टेंस और सपोर्ट लेवल निकल कर आ रहे हैं वो भी काफ़ी अच्छे यहाँ पर देखने को मिल रहे हैं, जिसमें पहला रेजिस्टेंस बारह सौ अट्ठासी रुपये तिहत्तर पैसे का, दूसरा रेजिस्टेंस तेरह सौ सैंतीस रुपये बयासी पैसे का और तीसरा रेजिस्टेंस तेरह सौ पिचहत्तर रुपये अड़सठ पैसे का निकल कर आ रहा है। इन रेजिस्टेंस को ध्यान में रखते हुए आप अपने टारगेट को सेट करते हुए चल सकते हैं।
और यहाँ पर अपनी पोजीशंस को कंटिन्यू कर सकते हैं। बात करें कि अगर मंडे के दिन भी मार्केट अगर क्रैश होता है, अगर गिरावट होती है, तो HAPPIEST MIND के अंदर आपको क्या सपोर्ट लेवल लेकर चलना है। तो सबसे पहला जो सपोर्ट लेवल पाइवोट लेवल के हिसाब से निकल कर आ रहा है वो है बारह सौ पचास रुपये का, देन बारह सौ रुपये का सपोर्ट लेवल, देन ग्यारह सौ तिरसठ रुपये का एंड देन ग्यारह सौ चौदह रुपये के सपोर्ट लेवल को आप यहाँ पर शॉर्ट टर्म में ध्यान में रखते हुए अपने रिस्क को मैनेज कर सकते हैं। HAPPIEST MIND को लेकर कम्युनिटी सेंटीमेंट्स पूरी तरीके से यानी कि 100% हमें फेवर में देखने को मिलता है, जहां 91% इस शेयर्स को लेकर बाय की कॉल निकल कर आ रही है। यानी कि अगर आप HAPPIEST MIND के अंदर इस आईटी सेक्टर कंपनी के अंदर Investment करना चाहते हैं तो डेफिनेटली आप यहां पर बाय ऑन डिप करते हुए चल सकते हैं। ये कंपनी भी फ्यूचर के लिए बहुत ही ज़्यादा अच्छी है, लेकिन यहाँ पर भी आपका विजन आने वाले तीन सालों के लिए कम से कम होना चाहिए। लगातार हो रही गिरावट के बाद आज के दिन हमें HAPPIEST MIND के चार्ट के अंदर वापस मजबूती देखने को मिली, वापस इसके वॉल्यूम बार्स के अंदर हमें काफ़ी शानदार फ्रेश बाइंग आते हुए देखने को मिली और साथ ही साथ कैंडल स्टिक चार्ट्स पर भी हमें ये शेयर्स अब बुलिश वे में जाता हुआ देखने को मिल रहा है। अगर तीन कंसेक्यूटिव डे के अंदर हमें इस शेयर्स के अंदर कंटिन्यूसली अपर सर्किट देखने को मिलते हैं तो कह सकते हैं कि ये शेयर बहुत जल्दी अपने पंद्रह सौ रुपये के लेवल को भी टच करता हुआ देखने को मिल सकता है। तो नो डाउट यहाँ पर आप अपनी पोजीशंस को होल्ड करते हुए चल सकते हैं और अगर आप फ्रेश पोजीशंस बनाना चाहते हैं तो करंट प्राइस पर आप इसके अंदर बाय ऑन डिप करते हुए चल सकते हैं। तो चलिए दोस्तों, उम्मीद है आपको वीडियो और अपडेट पसंद आई होगी। अगर आपको वीडियो और अपडेट पसंद आई है तो इसे लाइक और शेयर करना मत भूलिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए स्टे कनेक्टेड, स्टे अपडेटेड। जय हिंद, जय भारत। HAPPIEST MIND को लेकर अगर आपके मन में कोई क्यूरी है तो आप नीचे कमेंट सेक्शन बॉक्स में लिखकर अपनी क्यूरी पूछ सकते हैं, हम उसे नेक्स्ट वीडियो के अंदर कंसीडर करने की पूरी तरीके से कोशिश करेंगे। Thank you for watching, have a nice day.